जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कोई भी काम में हमारा मन नहीं लगता। पूरी कोशिश तो करते हैं हम, पर मन नहीं लगता हम हमारा। तो इसी विषय पर इस वीडियो में पूरे पर हम बात करेंगे और बिल्कुल यूनिक। और ये वीडियो को देखने के बाद आपकी ये जो परेशानी है ना, काम में मन नहीं लगना, ये हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तो वीडियो को पूरा और अंत तक देखें ताकि आपको सही और सटीक जानकारी मिल पाए। चार मिनट का वीडियो है जिसमें आपको बहुत सी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। आप जो प्यार सपोर्ट हमें प्रदान कर रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया और धन्यवाद। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया है तो मैं छोटा सा आपसे निवेदन करना चाहता हूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में लिखें ओम नमः शिवाय। और अगर आपका काम में मन नहीं लगता है तो क्या वजह है वो भी आप कमेंट्स में लिखें कि इन वजहों से नहीं लगता। दूसरी बात है कि अगर अपनी कुंडली का आप विश्लेषण मुझसे करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन के ऊपर नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर मुझसे बात कर सकते हैं। तो आते हैं मुद्दे पर, काम में मन नहीं लगना। हम पूरी ईमानदारी से, पूरी शिद्दत के साथ कोई भी काम करना चाहते हैं। हम योजना तो बड़े ज़ोर शोर से बना लेते हैं, लेकिन जब योजना को धरती पर उतारने की बारी आती है तब काम में मन नहीं लगता है। या हम कोई रोज़गार कर रहे हैं, कोई नौकरी कर रहे हैं या कोई व्यापार कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, चाहे घर में हम घरेलू कार्य क्यों ना कर रहे हो या पढ़ाई क्यों ना कर रहे हो, कोई भी काम में हमारा मन नहीं लगता है। उसमें जो सबसे पहली बात आती है वो हमारी एक, एकाग्रता की बात आती है। अब एकाग्रता सब कह तो देते हैं कि आप एकाग्र होकर करें और आप शांति से करें, आप अपना मन लगाएं, ध्यान लगाएं, ये सब बात कह देते हैं, लेकिन हमें ये बात समझ नहीं आती कि इसके लिए हमें करना क्या होता है। देखिए, जब भी एकाग्रता और ध्यान की बात आपके जहन में आती है या कोई भी आपको ये सलाह देता है, तो सबसे पहली बात है कि अपने मन में उठने वाले जितने भी ख्याल विचार, हम होते बैठे तो यहाँ रहते हैं, लेकिन हमारा दिमाग और मस्तिष्क और कहीं जगह पे दौड़ता रहता है। हमारे हाथ तो यहाँ चल रहे हैं, लेकिन जो दिमाग है, मस्तिष्क है, वो और कहीं किसी जगह पर घूम रहा है। तो कोशिश पहली जो एकाग्रता वाली कि अपना ध्यान, जो दिमाग है, हमारे विचार है, जो हमारे हाथ है, जो हमारे कार्य है, वो एक जगह हो। जिस जगह पर अभी आप ये वीडियो देख रहे हैं, ये वीडियो सुन रहे हैं, आपके कान, आपका दिमाग, आपका मस्तिष्क एक जगह होना चाहिए कि आप इसे सुन रहे हैं। सबसे बेसिक सा कॉन्सेप्ट और सबसे सरल तरीका है। और यही जो क्रिया मैंने आपको बताई, यही अपने कार्य में आपको करना है। आपका काम जो आप कर रहे हैं उसमें अपना दिमाग और मस्तिष्क सभी चीज़ें वहाँ पर रखें। अब वो दूसरी बात ये रहती, कई बार इसमें हमारे निजी परेशानियाँ होती है, जैसे वेतन कम मिलना, व्यापार सही से नहीं चलना, ये सभी परेशानियों को भी आप अलग रखें, क्योंकि परेशानियाँ तो इस जीवन का हिस्सा है, वो आती रहेगी, वो जाती रहेगी। आपको केवल अपने काम को ईमानदारी से करना है, जैसा मैंने बताया। और दूसरी बात है कि उस कार्य के प्रति आपकी ईमानदारी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसमें नयापन, कलात्मकता, क्रिएटिविटी जिसे कहते हैं, जो भी नया हमसे हो पाए वो नया हमेशा करते रहें।
क्योंकि ये खुद के लिए है, मतलब ये खुद को जीवित रखने के लिए, खुद को मोटिवेट करने के लिए चीज़ें, न कि किसी वेतन, किसी तनख्वाह या किसी व्यापार की वृद्धि के लिए। क्योंकि इन सभी चीज़ों से हमें नया अनुभव मिलता है, नया जोश उत्पन्न होता है, नई क्रिएटिविटी जन्म लेती है और यही क्रिएटिविटी आगे आने वाले समय में हम इसे पैसे में बदल सकते हैं। ये सबसे आसान तरीका है। चौथी बात होती है कि लोगों की बातों में ना आए। क्या कई बार लोग फ्रस्ट्रेट कर देते हैं, तुमसे नहीं हो पाएगा, ये तो कुछ नहीं कर पाएगा, और एक जो लोग सामाजिक दबाव हम पर बन जाता है बेजबरन का, इससे बाहर निकले। आप बहुत कुछ चीज़ें कर सकते हैं, आप में बहुत सी योग्यता है और आप बहुत अच्छे इंसान हैं। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें।